नमस्कार दोस्तों मैं केलेस करने या आप सभी लोगों का बहुत बहुत श्वागत है तो देखिएगा हम लोग बात कर रहे थे कि आपकी चार संदी हो गई पिछली वीडियो में ठीक है उसके बाद हम लोग इसकी चर्चा करेंगे पांचमी संदी की और इह है अयाद संदी कि ये कह रहा कि H क्या है? H एक प्रत्याहर है H प्रत्याहर में आने वाले बरड़ों को क्रमशर क्या होता है? तो आने कौन-कौन से बाढ़ाएंगे तो A, O, I और O इनको क्रमशर A को क्या होगा? अयादिस होगा ठीक है? जैसा कि यहाँ पर आपको देखने को मिलना है और य अब देखिए यहाँ H आयवा ठीक है? यहाँ आवा जो लिखा है तो अब हो गया आपको क्या होगा? अवा दिस होगा ठीक है? इतनी बात सबीगो क्लिर है यह आपका चैसा है फर्मूला चैसा डैफिनेशन जो भी समझजिए बट अभी मैं जो कराऊंगा वो बिल्कुल इन 4-4 step को लगवाग 8 step में change करूँगा ठीक है या 6-7 में change करूँगा क्योंकि यहां से question जो बनता है उन चीजों को मैंने देखा है कहां कहां से आपका question बनता है तो देखिएगा समझिए first step को लेकर हम चर्चा करेंगे या पर छोटे-छोटे दो-दो धारर ले गए बस ज्यादा नहीं ठीक है वैसे ज्यादा लेगे तो बहुत बड़ा वीजो लंबा हो जाएगा इसलिए ठीक तो अयाद संदी का पहला step यदि आपका A I plus A के बाद A I ठीक है तो A के स्थान पर तो A के स्थान पर क्या होगा भई A को ही तो हो रहा है तो A के स्थान पर A I आदेश हो जाएगा क्या हो जाएगा? A I हो जाएगा ठीक इतनी बात आपको समझ मा आ गई के नहीं आ गई बताइए जैसे एक्जामपल दो-दो ले ले लेगे यहीं पर ठीक चलिए जैसे एक्जामपल बहुत ही सुन्दर एक्जामपल लेगे चे प्लस अन ठीक अब देखिएगा यहाँ पर कहा कि A प्लस से पहले हो तो चामे क्या है? A है, है कि नहीं यह और प्लस के बाद कि A हो तो अन का A है यह देखो, A है तो कहा कि अब क्या होगा? इस A के स्थान पर आय हो जाएगा तो जो A है इसके स्थान पर क्या होगा? आय हो गया बताओ, समझ वा गया कि नहीं आ गया? किलियर? इहां क्या बचा? इहां पूरा आने है क्योंकि A के स्थान पर आय हुआ ना की A और A के इस्थाल पर तो आप लोगों को समझ में आया की ने आया के लिए इतनी बाद समझ मागी अब यहां क्या बचा? यहां बचा केवल चा बचा कैसा? हलन आ मिलेगा चा से और आ मिलेगा या से तो यहां चा पूरा यहां या पूरा और ना पूरा है तो क्या बन गया है? चायन चायन में कौन सी संदी है? अयादी संदी है किस सूत्र से हुई? हो आवा यहावा सूत्र से के लिए चलिए आगे बात करते हैं next point पर दूसरा step example दे देते हैं इसको यहाँ पर आपको अन्य example दे देता हूँ ठीक है उसके बाद next step पर चलते हैं बहुत ही सरल है कठे नहीं है इसी प्रकार से अन्य उधारण अगर बात करें जैसे आपका नयन हो गया ठीक है ऐसे कोई भी उधारण मिले हैं वो इस example की द्रश्टी से फर्स्ट step में के लिए इसी प्रकार से second ले लीजिएगा second में क्या है तो हम पहले A, A को कबर करते हैं A और I को A हो गया अब बचा I I है कि I प्लस A या E I तो I के स्थान पर I आदेस होता है इतनी बात सभी को किलियर है समझ मा रहा के नहीं आ रहा है कर लोगे आरे क्यों नहीं कर पाऊगे हो जामबाज ख़रा रही हो जैसे देखेगा गई प्लस अन फर्मूलाम फर्मूलाम धोड़ा लगाना अपना कन देखो फर्मूला को लगाओ फटापट दिमाग तो गई में क्या है I है अन का A है ठीक है और यह क्या कहा रहा है केवल केवल I के स्थान पर होगा क्या है इस I के स्थान पर क्या हो जाएगा I हो जाएगा जब I हो जाएगा तो यहां अन बच्चा उपरवाल हमारी आदत है हलंत लगाने की कुछ पूचो न चलिए तो अनो हो गया और यहां बच्चा गा गा कैसा हलंत आ मिलेगा गा से आ मिलेगा या से तो बड़ा गाया ना क्या बन गया गायान बन गया बताईए किलियर हुआ बन गया की नहीं बन गया गया ठीक है? इसी प्रकार से अन्नो धारन में हम पर लिख दूँ कौन-कौन सा जैसे आपका साहरा जैसे आपका साहरा, साही प्लस अरा साहरा जैसे आपका नाय का यह आपके नई प्लस अका नाय का जैसे आपका गाय का ठीक है, तो गई प्लस अका गायका ठीक, अब एक और धरण में यहाँ पर बताऊंगो, छोटा सा step, यहाँ पर इसी का जो यहाँ पर E लिखी है इसको देखना, तो मैंने एक धरण लिया कि आप confusion नहों कई प्लस एका, जब यह स्थिती होगी, तो क्या होगा, कई में जो आई है उसको तो क्या होगा, आई हो जाएगा तो यह बन जाएगा का है ठीक, और यहाँ बचेगा, तो E मिलेगा इससे चलो मैं पूरा step बता दूँगा आप लोग चक्रम पढ़ जाओगे है न, मैं यहाँ पर छोटी सी चीज़, क्योंकि ज़रूरी है यह भी, तो कई में आई है, ठीक यहाँ एका है, तो E आरा कोई बदलाव नहीं होगा, तो आई के स्थान पर आई आदेस हो गया यहाँ बच्चा एका और यहाँ बच्चा का का हलंत है आ मिलेगा का से और E मिलेगा या से तो देखेगा, यह बनेगा का और E मिल जाएगा या से तो का है का, ठीक, क्या बने गया का है का, यह आपका किलियर हो जाएगा, ओके डन, समझ गए तो यह आपके जो संदी के आया संदी के दो स्टेप हो गए एक तो A हो गया और I हो गया अब बचा O और O Next देखते हैं अगले में इस लाइड में तो यहाँ पर हमें अब बताना है को O को अवादेस हो रहा है और O को अवादेस हो रहा है ठीक है कैसे होगा दो step इस सलाइड में देख लेते हैं थार्ड श्टेप आया, थार्ड ने ये कहा कि O आये और प्लस आये, तो इसको अब होता है, किसको अब होता है, O को, ठीक, क्लियर, जैसे यहां देखी गा, बहुत फ्हेमस है, पो प्लस अन, बना लोगे, पो प्लस अन, O है, है कि नहीं है, इसको क्या होगा, अब हो जाएगा, तो यहां बचा पा, पा हलंत है, प्लस, प्लस, यहां बचा अन, आम लेगा वासे, और आम लेगा पासे, तो पापूरा, यहां बापूरा, यहां न, तो हो जाएगा, पवन, देखो, यहां लंत फिल लग गई, तो पवन बनेगा, इसी प्रकार से, हवन, इसी प्रकार से, भवन, आदियो धारण, आपको देखने को मिलेंगे, यह आपत त इसरा स्टेप समाम चौता स्टेप यह है कि अव प्लस आव आए तो अव को आव आदेस होगा इस अव को क्या होगा आव आदेस हो जाएगा के लिए जैसे समझेगा बही प्रक्रिया है कुछ भी जादा नहीं है तो इहां ले लेते हैं पव प्लस अका बहुत सुन्दर है पव में अव है अव को आव आदेस हो जाएगा यहां बचेगा पा पाहलन यहां अका है आव मिलेशा वा से बापूरा और बड़ा मिलेगा पा से तो पाव का हाँ क्या बनेगा पाव का अचा किसी को कोई प्रॉबलम जरा कमेंट करके बताएं कोई भी दिक्कत हो समस्या हो समझने में कर लोगे इसी प्रकार से धाव प्लस अका होगा धाव का बन जाएगा इसी प्रकार से पाव प्लस अना होगा पावना बन जाएगा आद आपके उधारर देखने को मिल जाएगे यह आपके चार स्टेप हुए अब कुछ इनके और भी बिस्मृत रूप है जो की सीधे सीधे नहीं है गुमा फिराके ठीक है उनको भी हम चर्चा करेंगे दो तीन है उनको भी तो नेट्स स्लाइड में देख लेते हैं पांचमा स्टेप ध्यान देना बहुत ही इंपोर्टेंट है यह बात भईए O प्लस EI यहां आ रहाता अभी हो गई तो O को अब हो जाएगा कर लोगे अब मैं नहीं करूँगा यह जयाद रखना जैसे ठीक है समझते जाओ दो तीन बार वीडियो को देख लो किलियर हो जाएगा जैसे पो प्लस EI करो इहां हम सब को सबका लेखे देंगे गो प्लस EI करो ठीक है सो प्लस EI EI कर लेजेगा ठीक है तो अब होगा क्या बनेगा पवित्रा अब होगा क्या बनेगा गवित्रा क्योंकि E आ गई अब होगा क्या बनेगा सवित्रा यह आपके इसके थे ठीक इसी प्रकार से छटमा है इस्टेप आपका एक और कि आउउ और प्लस EI आप अभी तक आ ले रहे थे अभी ले लिया यह सब अपने हट के बने हुए हैं एक भी उधारण छूट न जाए इसलिए ठीक है तो इसी प्रकार से इसको क्या होगा आप होगा जब आप होगा तो बड़ा हो जाएगा तो यहाँ जैसे आपका धव प्लस इत्रा लगाएंगे तो क्या बनेगा इसी प्रकार से गव प्लस इनी वनाएंगे तो क्या बनेगा जरा बताएं इसी प्रकार से नव प्लस इकाव लगाएंगे तो क्या बनेगा इह आरा सम्मे तो आप होगा तो इसका धा बित्रा हो जाएगा क्या हो जाएगा धा बित्रा इसका हो जाएगा गायवेनी इसका हो जाएगा नाविका पूछा जाता आप नाविका बहुत बार पूछा गया कौन सी संदी है तो ये है आयाद संदी ठीक है नोट करना चाहे आप सभी लोग नोट करते चलिए अच्छे से पुस्ट करके वीडियो को और सारे लोग जो है चाहे आपको इसकी स्पीट जो है वो कम कर लिया करो माइनस में ठीक है चलिए एक और लास्ट है नेट सेलाई में देखते हैं सात्मा स्टेप यहाँ पर काफी स्टेप बनाए हुए थे तो इसलिए आउ प्लस उ आए तो आउ को आवादेस होता है और यह बहुत बार पूछा गया यह एक्जामपल जैसे ठीक है ऐसे ही पूछे जाएंगे जी और बता रहा हूँ तो आप लोग परशित भी होंगे भाव प्लस उका जो लोग नहीं है देख लें यहाँ आउ है आउ के स्थान पर क्या होगा आवादेस हो जाएगा जब आवादेस हो जाएगा तो यहाँ बच्चा भा भाहलंत है और यहाँ बच्चा उका ठीक है तो उ मिलेगा वा से आ मिलेगा भा से तो हो जाएगा भावु का ठीक भावका बन जाएगा इसी प्रकार से अन्यो धारत की अगर बात करें जैसे मैंने लिखा चव प्लस ओका बना लोगे क्लियर है जैसे मैंने लिखा सव प्लस ओका तो अब केवल आ, इ, उ यहीं तक आब ब्रत्ती है और इतने ही ज़्यादा ज़्यादा पूछे जाते ही तो यहाँ आउ है और आउ को क्या होगा आब होगा, क्या बनेगा तो बन जाएगा चाबुका, ठिक यहाँ भी आउ है और आउ को क्या होगा आब होगा आब होने गनाते हैं सा है, साहलंत है प्लस, प्लस, यहां उका है मिला दो, उ मिलेगा वा से हा मिलेगा सा से, ऐसे ही मिलते हैं पीछे से आगे की हो जो बर्ड अच्छ से हीन है जो वियन्यन बर्ड है उसी में स्वर मिलेगा, ठीक है? हाँ, तो हो जाएगा सावुका क्या हो जाएगा? सावुका क्लियर, चले यह आपका आयाद संदी जो है, तो आयाद संदी समाप्त, कैसी लगी संदी? जरज, कमेंट करके बताएं, चले एक बार रिवीजर कर लेते हैं, फटा फट आयाद संदी आपने देखा आयाद संदी को लेकर हमने चर्चा की, और चर्चा करने के बाद यहाँ पर देखा कि चार हो रहे थे, एक को आय हो राता, ओ को आप हो राता, और आई को आय हो राता, और आउ को आप हो राता यह हम नहीं कह रहे हैं, यह यहाँ सूत्र बतारा, एज प्रत्यारमा आने वालेगए ठीक है, तो यहाँ पर पहले stem आय किया, जैसे नयान, सायान, हयान, चायान, इत्यादी बने दूसरे में आपने आय किया तो सायरान, आय का, पाप का सारी, गाय का, गायान, इत्यादी बना ठीक है, हाँ, काय का इत्यादी बना, उसके बाद अगले point पर अगर बात करें तो तीसरा point यहाँ बना, कि ओको अवादिस होता है, तो यहाँ किया अब बन गया पवन, बन गया हवन, बन गया भवन, इत्यादी, ठीक है नोट कर लिए सबीर है, चली आगे बढ़ते हैं अगले point पर, तो अगला point है आपका, पांचमा ओको अवादिस होगा, लेकिन यहाँ इ परिवर्तित हो गया, इ यहाँ आ रही है इ यहाँ रही है, तो इ जुर जाएगी तो पवित्रा, गवित्रा, सवित्रा इत्यादी, रूप बन जाएंगे ठीक है, चटमे स्टेप पर, ओको आप हुआ, कंडिशन वही है, लेकिन यहाँ इ का परिवर्तन किया, तो धावित्रा, गाविनी नाविका इत्यादी बन गया ओके, किलियर है, आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर सात्मा यांद लास्ट का अउ, यहाँ पर उचेंज हो गया बात बही है, आव आदे सोगा तो बन जाएगा, भावपला सोका हो गया तो भावपा, इसी प्रकार से चाव का, साव का इत्याद आपके जो भी एक्जामपल मिले तो यह सभी सभी किसके होंगे आयादी संदी कोंगे तो आयादी संदी आपकी जो है के लिए समझ गए, चलिए मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होगी आपको ठीक है आप देखेगा छटमी संदी है और छटमी संदी आपकी जो है, वो है पूरुब्रूप संदी यह कहता है एंग प्रत्यार में आने वाले बढ़ों को पूरुब्रूप होता है अब पूरुब्रूप कैसे होता है तो इसका लिख लीजिएगा परिवासा छोटी सी ठीक है बढ़ इसको भी हम फॉर्मूला के एकॉर्टिंग करेंगे ठीक है जब इससे जल्दी समझ माई जाएगा जब पदांत पद क्यांते है ए या ओ के बाद ए या ओ के बाद हिरस आ यानि कि छोटा आए आए तो छोटे आ को पूरू रूप हो जाता है अब इसको याद कैसे रखोगे तो मैं एक बताऊंगा कि पहले आप बेद परते थे यानि कि बेद थे तो बेदों में जो पूरू रूप आ होता था वो कैसा होता था या होता था इसे क्या बोलते हैं अबाग्रे का ठीके अबाग्रे का तो पूरू रूप मानिक जो पहला रूप है जो पहले था उसी में परवर्टित हो जाएगा अब चलिए कैसे होगा तो ए या ओ आएगा तब ए या ओ के बाद तो हम दो फॉर्मूला यहां पर बनाएगे पहला इस्टेप यह रहेगा ए बाला कि ए प्लस आ आए तो इस आ को क्या होगा अब अग्रे का हो जाएगा ठीक, कंडिशन यह है चलिए देख लेते हैं यह बहुत यासान है कुछ भी नहीं लेकिन आपको क्या करना है संदी को भी याद करना है कि पूरू संदी बहुत पूझी आती इंपोटेंट है कि इसमें एंगा पतादन दती जो सूत्र है यही एक सूत्र है जिसमें संदी का नाम नहीं लिया गया बाद वाकी लगवग लगवग आप ब्रद्शंदी पढ़ते हैं का ब्रद्दी रादेच पहली नाम ने दिया अकास अबड़े दीर का आजगोड़ा अयाजशंदी इन चीज़ों को विश्यश कर याद रखे ओके चलिए अब देखेगा यहाँ पर हम स्टेप को स्टार्ट करते पहला पहला क्या ए प्लस आ आए तो उसको खंडा का रा होता है अबग्रे का रा होता है कैसे होगा तो मैंने उधारर लिया यहाँ पर जैसे हरे प्लस अब कंडिशन फॉर्मूलाम जो है दिखरा है कर नहीं दिखरा है ए यहाँ है तो ए यहाँ है आ यहाँ है तो अब का आ यहाँ है इस आ को क्या हो जाएगा खंडा का हो जाएगा जब यह हो जाएगा तो जो हरे का हरे ही रहेगा इसमें कोई वर्वरतन नहीं होगा लेकिन यह हो गया यहां वच्छा वा जोड़ दो मिला दो बन जाएगा क्या हरे वा ठीक कौन सी संदी है पूरूप संदी है ठीक याद रहेगा किलियर अब आप लोग करेंगे एक दो दारण में दे रहा हूँ बने प्लस अपी करिए बना लोगे कोई देखकर ग्रामे प्लस अपी बना लोगे कोई देखकर यह आपकी पहला इस्टेप फर्स इस्टेप था किसका एका अब दूसरा यहाँ पर दिया ओ एके बाद आए तो एके बाद छोटा आ रहा है और इसी आ को क्या हुआ अब अग्रे का आ हो गया क्लियर चलिए नेश्ट पॉइंट की चर्चा करते हैं सेकेंड यह कहा था ओके बाद आए तो ओके बाद हमने आ ले लिया पर्मूला बनाओ अपने मांड से बस कुछ भी नहीं है ओके बाद आ ले लिया है तो इस आ को हमें क्या करना है देखो डेफिनेशन भी सब लिखा है खंडा कारा करना बस बस एक्जम्पल पर थोड़ा कौं ध्यान रखिएगा जैसे यह एक्जम्पल आगे आएगा ध्यान रखना विशर्क संदी में आप पढ़ोगे तब जैसे विप्रो प्लस आहां थोड़ा आप लोग मांड लगाईए उसके बाद हम इसको सॉल्प करें लगाओ इसको तब तक हम और भी उधारण याँ पर लिख दे रहा हूँ को प्लस आप पी ठीक है कंडीशन जो रखी गई है उसको फॉलो करिए आप यह आगे उधारण बनेगा बिश्डो प्लस आप यह आगे आपको उधारण 100% बलेगा और इसके अन्य उधारण भी आपर मैं दे दे रहा हूँ जैसे देगो पी जैसे आपका बाल को पी ठीक है चलिए मैं यहाँ पर चर्चा करूँगा अब देखो सीधा सा फंडा यह यह कंडीशन जहां भी ओ ओ ओ आए उसके बाद आए तो यहाँ ओ है यहाँ आ है यहाँ आ है तो इस आ को सीधा कर दो खंडा कर दो यहाँ ओ है तो O के बाद आया, इसको खंडाकर कर दिया, इसी प्रकार से यहां, तो इसको मैं पूरा बता रहा हूँ, O आ गया, और प्लस के बाद आहम का A है, तो condition यह इस A का खंडाकर A होगा, तो यहां पूरा बचेगा क्या, विप प्रो, और यहां बचेगा हम, ठीक है, जोड़ेंगे, तो बनेगा, बिप प्रो, अहम, ठीक, condition लागव हो गई, इसी प्रकार से आप यह कर लोगे अब, तो इसका क्या बनेगा, कोपी, इसका क्या बनेगा, विस्नोब, ठीक है, विस्नोब आगे आएगा, फिर मज़ा आएगा, समझाने में, इसलिए यहां पर जो है, second step के लिए अर्थात आपकी पूर्वरूप शंदी, पूर्वरूप शंदी शमापत, ठीक, चलिए, पिछली देख लीजिए एक बार, सभी लोग इसको कर लिए, परिवासा यही थी, जब पतांत, पत्यके अंत में क्या था, तो पत्यके अंत में हरे में ए है, उसके बाद ए के बाद देहरत सो आए, तो आ है, अब कहा है, तो इस आ को क्या हो जाए, खंडाकार आ हो जाएगा, ठीक, अब अग्रेक आ हो जाएगा, तो बन गया था हरे म, बन एपी, ग्राम एपी, ठीक है, बना लोगे, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पर, तो यह देखे, इस प्यार में आने वाले बढ़ों का पररूप एक आदिस होता है, आपस में मिल जाती, जिसको जो जरूरत होती है, वह मिल जाती बस, ना तो लोप होता है, ना किसी का कुछ होता है, यानि कि मिल जाना, ठीक है, तो इसको भी थोड़ा देख लिएगा, विशेश कर, मैं इसकी परूप संदी में क्या होता है, तो इसका कुछ परिवासा अगर लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, क्योंकि लिख दूँ एक बार तो बैटर रहेगा, मुझे लगता है ऐसा, क्योंकि confusion दोनों में नहीं होना चाहिए आपको, ये कहता है, कि अकारांत, क्या, अकारांत उपस अपसर्ग, अब देखो यहां पर एक नया सब्दा आ गया, क्या, अपसर्ग, कि अपसर्ग के बाद, अपसर्ग के बाद A, अभी वहाण क्या हो था, तो यहां आपका था, कि A और O के बाद आए, ये कहरा, ठिक अपसर्ग बाद A या O से प्रारंब होने वाली धातुओं उहां सब्द की चर्चा कर रहे थे यहां धातुओं की चर्चा हो रहे धातुओं के आने पर पर रूप हो जाता है लेकिन इसको भी हम फॉर्मूला निप्टा दें क्यों यह कह रहां उफसर्ग के बाद A या O आए ठीक है उफसर्ग तो उफसर्ग कितने हैं बाइस उफसर्ग है तो चलिए देख लेते हैं दोनों को एक साथ देख लेंगे यहीं पर जैसे क्योंकि उफसर्ग सभी में लगेगा A और O देखना लास्ट में क्या है एक प्रा उफसर्ग है वही स्टार्टिंग से चल ले प्रा उफसर्ग है एज दातू है प्रा प्लस एजति पहला रूप बनता है एजति ठिक तो इसको पर रूप एक आदेश हो जाएगा यह क्या करेगा जुड़ जाएगा आपस में तो इन्हें दोनों को क्या होएगा प्रेज़ते बन जाएगा प्रेज़ते ठीक इसी प्रकार से नेश्टो दारण देखीगा ओप उपसर्ग है प्लस ओस धातू है तो ओसती बनता है ठीक जोड़ दो क्या बनेगा ओप ओसती कुछ नहीं है सिंपल है ठीक है इसी प्रकार से और अन्यों धारत को देख लिजेगा प्रापसर्ग है ओसती ले लिजेगा ठीक है तो इनको जोड़ दीजेगा क्या बन जाएगा प्रो सती ठीक है बना कि नहीं बना डेफिनेशन भी यह सब लिखा कि नहीं लिखा जो मैं आप कर रहा हूं आपको प्राप प्लस ए रख जोड़ दो ए या ओ आ रहा है तो हमने ओके दो देख लिए एक दो दो प्रारम में होने वाली दातों है तो इसको परूरूप हो रहा है एक दूसरे में जोड़ जा रहे है तो यहाँ क्या हो जागा प्रे रख तो इह आपकी परूरूप संधी शमाप यह बहुत कम लोग पढ़ते हैं और यहां से कोश्चिन देखा गया है नोट कर लीजेगा फटा पड़ सबी लोग एक दाव ठीक है चले आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर तो आठमी शंदी है प्रकरति भाव शंदी इसका प्रकरति भाव जो होता है वो अलग है लेकिन प्रगरीश शंग्या करने वाला सुत्र है वो अलग है तो यह कहां प्रकरति भाव करेगा यह संग्या करता है किसकी तो इसको यहां पर मैं लिख देता हूं कि बड़ी EI या ब किसमया हो दुई बच्चन में हो दुई बच्चन में उनकी प्रगरिये शंग्या होती है यही डेफिनेशन है पूरी नहीं समझ माया अभी उधारण में मैं समझाओगा जैसे और प्रगरिये शंग्या जब हो जाती है तो प्रकृति भाव कौन सा सूत्र करता है तो वो करता ह प्लुत प्रग्रिया अचनित्यम ये प्रकृति भाव करता है ठीक ये क्या करता है प्रकृति भाव करता है अब प्रकृति भाव का अर्थ क्या है इसका जो अर्थ है इस शब्द का वो है जैसा का तैसा अर्थात कोई संदी न होना कोई संदी न होना ठीक है? ये दो पॉइंट याद रखना है ठीक? चलिए इतनी बात समझ गए अब ये कह रहा है कि दीर के ही कारांत दीर के ही कारांतों एक ही दुई बच्चन में होगा तब ही होगा, एक बच्चन में नहीं होगा दुई बच्चन की बात की गई है तो कैसे? एक उधारर लियामने हरी एतव इसमें कोई फॉर्मूला नहीं, डारेक्ट है, कुछ भी नहीं तो पहला उधारर हरी एतव हरी में क्या है? बड़ी ही है और ये हरी एतव जो बनता है हरी सब्द का हर हरी हरया बनता है ना? तो हरी सब्द क्या है? दुई बच्चन है तो इसमें क्या होगा? प्रकृति भाव हो जाएगा और प्रकृति भाव का अर्थ क्या होता? जैसा का तैसा इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया तो हमने क्या कर दिया हरी एतव किलियर इसी प्रकार से दूसरा ले लेते हैं विष्णू प्लस इमो भानू की समान चलेंगे भान भानू विष्णू विष्णू हूं दूई बचन है इमो भी दूई बचन है एतव भी दूई बचन है दोनों दूई बचन है तो अंत में क्या आ रहा हूँ आ रहा हूँ आ बड़ा हूँ आ रहा है इस प्रकार से इसका प इमाउं ओके अब तीसरा आपका बच्चा है एक को देख लीजिएगा यहां पर देख लेते हैं गंगे प्लस अमू अधा सब्द का अमू जो बनता है अधा अमू अमू अमून दोई बचन में हो गंगे भी दोई बचन में बनता है ठीक है तो यहां पर क्या हो जाए ए आ रहा है ए आ रहा है हो आने के कारण और दोई बचन होने के कारण क्या हुआ प्रक्रत बहा हुआ प्रक्रत बहा हुआ तो जैसा का तैसा क्या रहेगा गंगे अमू ठीक इसी प्रकार से पचेते क्या करोगे अब इसमें प्लस बीच में लगा दोगे बस यह आपकी हो गई प्रक्तिवाव संदी शमाप्त और मैं कहना चाहूँगा आज आपकी स्वर संदी भी शमाप्त हो गई इसके बाद हम लोग जो है कुछ अपवाद देखेंगे इन चीज़ों को लेकर चर्चा करेंगे ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठेक यू सो मच वीडियो को लाइट शेर ज़रूर करिएगा शबी गूरुप इत्याजवी चैनल पर पहली बाद आए तो चैनल को सस्क्राइब कर लिएगा ओके, थैंक यू सो मच, बाई बाई, टेक के रवब फिर मिलते हैं, अगली वीडियो में ऐसे सेसन को लेकर मज़ेदार और चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे, टेक